So hello everyone, आप सभी का स्वागत है कंपटीशन Community में। और आज हम जो है इस पेपर सेवन पार्ट टू के अंतर्गत देखने वाले हैं स्पोर्ट्स वाला सेक्शन। जैसे मैंने आप सभी से कहा था कि ऑर्गेनाइजेशन का एक टॉपिक हमने ऑलरेडी डील कर लिया है और आपको और किस टॉपिक पर जो वीडियो चाहिए वो प्लीज यहां पर कमेंट जरूर कर दें ताकि हम उस पर आधारित एक वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आ जाएंगे। एक जो सेक्शन यहां पर हम देखने वाले हैं आज स्पोर्ट्स वाले सेक्शन को देख रहे हैं। स्पोर्ट जो सेक्शन है ना काफी इंपॉर्टेंट होता है और सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन है वो क्रिकेट से दिया गया है। क्रिकेट में मतलब ऐसे ऐसे क्वेश्चंस आपको दिए गए हैं, मतलब आउट ऑफ the box. एक तो ऐसे पूछ दिया गया भाई, मतलब आईपीएल पे ऐसे पूछ रहा है, सोचो मतलब कहां से, मतलब जो पेपर सेट करने वाला बहुत बड़ा क्रिकेट प्रेमी ऐसा लगता है। मतलब ये मत सोचना कि अरे सर आपको क्रिकेट पसंद है, भाई देखो मेरे को तो सारे स्पोर्ट्स पसंद है, बट आपको विशेष तैयारी जो क्रिकेट से करनी है। मतलब सोचो वो आठ नंबर का व्हाइट बॉल दे रहा है, आठ नंबर में लिखे हैं व्हाइट बॉल क्या होता है करके, तो खुद जो मतलब <laughs> यहाँ पे आप जसप्रीत बुमराह को भी बोलो या आ, आ, क्या बोलते हैं उमेश यादव को भी बोलोगे ना कि भाई लिख दे यार करके आठ नंबर को, वो बेचारा नहीं बता देगा कि क्या बोलूं करके। हाँ, आर अश्विन जरूर बता देगा क्योंकि रूल बुक उन्होंने पढ़ रखा है। तो क्वेश्चन जो है वो वैसे इस प्रकार से देता है। फिलहाल जो क्वेश्चन यहां पर हम ले रहे हैं या क्वेश्चन जो हमने यहां पर कंसिडर किया हुआ है वो है क्रिकेट खेल में कितने प्रारूप होते हैं, यानी कि यहां पर फॉर्मेट की यहां पर वो बात कर रहे हैं, ठीक है, फॉर्मेट। अब देखो बहुत सारे बच्चे जो है ना यहां पर होते हैं कंफ्यूज, और जैसे ही क्रिकेट का जब नाम आता है ना तो पता है ज्यादातर लोगों के दिमाग में एक ही चीज आता है, आईपीएल। मतलब मजाक नहीं कर रहा हूं, लिटरली मुझे उतना नहीं पसंद, ठीक है सबकी अपनी पसंद होती है, मुझे इस, इसलिए नहीं पसंद है, एक दो तीन चीजें होती है यार कि इसमें फुल सट्टेबाजी एंड ऑल, जबरदस्ती का पैसा, शो ऑफ, ये वो, मतलब एक नेशनैलिटी वाली जो भावना है, मतलब ये मेरी प्रॉब्लम है या ये मेरा थॉट है, बाकी सबके अलग हो सकते हैं। तो वो टीम ब्लू वाला, टीम मेट, वो चीजें नहीं आती, मतलब वही दूसरे देश के लोग खेल रहे हैं, आ रहे हैं, जा रहे हैं एंड ऑल, ठीक है टैलेंट जरूर मिलते हैं इसमें, नए नए जो प्रतिभाओं को मौका मिलता है, ये एक इसका पॉजिटिव साइड भी है। तो एक, एक टॉपिक ये भी आ सकते हैं आईपीएल के फायदे नुकसान एंड ऑल ऐसा, बट मेरा पर्सनल ये है कि मैं थोड़े निगेटिव में ज्यादा हूं उसके लिए कि मुझे उतना नहीं पसंद है। बट मोस्ट ऑफ the जो लोग हैं इंडिया में क्रिकेट को आईपीएल के बाद से और बहुत अच्छे से जानते हैं। इवन बड़े बुजुर्ग जो बूढ़े लोग हैं आपके, लाइक अगर आप देखेंगे है ना, तो वृद्धावस्था में जो पहुंच गए उन लोग भी भाई ऐसे बैठ के ट्रेन में से आते हैं तो आईपीएल वगैरह देखते रहते हैं। छोटे छोटे बच्चे आईपीएल की बात करते हैं, टीम्स की बात करते हैं। They even don't know about कि भाई कुछ कप भी होता है, they even don't know about Ranji trophies या ईरानी ट्रॉफी या वर्ल्ड कप के बारे में भी नहीं पता होता, बहुत कम पता होता है, एशिया कप के बारे में नहीं जानते, बट आईपीएल के बारे में जरूर, जरूर जानते हैं। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। हम यहां पर जो देखने वाले हैं कितने प्रकार से खेला जाता है, ये जो गेम रहता है ना बेटा, बेसिकली एक होता है सीमित ओवर, मतलब इसको हम बोलते हैं limited over match, limited और एक होता है आपका फाइव डेज। अनलिमिटेड तो नहीं कह सकते क्योंकि असीमित नहीं होता, बट ये लॉन्ग होता है, ये लॉन्ग डेज यानी कि लंबे दिन का, ये लंबा चलता है फाइव डेज। तो इसको जनरली हम कह देते हैं टेस्ट मैच बोलते हैं, ये इसको कहा जाता है टेस्ट मैच होता है ये। और ये आपका सीमित ओवर होता है यानी कि लिमिटेड ओवर्स। इसमें दो आप देख सकते हैं, ओडीआई यानी कि वनडे इंटरनेशनल, और एक आप देखने को मिलेगा टी ट्वेंटी, ठीक है। इसमें भी आप आई लिखिएगा, आई इसलिए क्योंकि टी ट्वेंटी के अलग अलग प्रारूप हो सकते हैं। IPL is not T twenty international, वो एक भारतीय खेमे के अंतर्गत, भारतीय उपमहाद्वीप या भारत के अंतर्गत खेला जाने वाला एक घरेलू टूर्नामेंट है, इट्स नॉट इंटरनेशनल, ठीक है। इंटरनेशनल लेवल के खिलाड़ी वहां पर आते जरूर हैं, बट वो एक घरेलू टूर्नामेंट के अंतर्गत उसको शामिल किया जाता है, राइट। तो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल का मतलब होता है अंतरराष्ट्रीय स्तर पर खेले जाने वाले यहां पर मैचेस की हम यहां पर बात कर रहे हैं। आइए हम इसको एक काम करते हैं, एक टेबल के फॉर्मेट में हम इसको ले लेते हैं ताकि आपको इनके बारे में सारी चीजें यहां पर इसी टेबल के फॉर्मेट में ही आपके पास एक जगह पर मिल जाए। हम टेबल बना लेते हैं। इन टेबल्स में हम एक जो कॉलम होगा आपका टेस्ट मैच का होगा, एक जो कॉलम है वो आपका ओडीआई का होगा, और एक जो कॉलम है वो आपका टी ट्वेंटी के लिए होगा, ठीक। आप चाहें तो इस प्रकार जो मैं बना रहा हूं वैसा भी सेम आंसर लिख सकते हैं अपने आंसर शीट में, बट कोई दिक्कत नहीं है, आप अलग से भी आपको लिख लेना चाहे तो लिखो। बट ये क्या होता है ना, तुलनात्मक देता है, विवरण देता है, शब्द जो है आपके कम लगते हैं यहां पर, और एक बहुत स्वीट एंड शॉर्ट आंसर आपको यहां पर देखने को मिल जाता है। तो पहले जो चीज जिसकी हमने यहां पर बात करी थी तो ये था आपका टेस्ट मैच। दूसरा हमने कहा इसको ODI, one day international, full form ही होता है इसका वन डे इंटरनेशनल, या इसी को हम कहते हैं फिफ्टी फिफ्टी, पचास पचास ओवर के मैच। फिर हो जाता है आपका टी ट्वेंटी होता है ये, या इसी को आप कह लीजिए ट्वेंटी ट्वेंटी। तो ट्वेंटी ट्वेंटी का जो पहले वाले का ट्वेंटी का आपका ट्वेंटी का ट्वेंटी हटा दिया बन गया टी, उसके बाद है ट्वेंटी, तो टी ट्वेंटी है ट्वेंटी ट्वेंटी। अब हम यहां पर चलते हैं कि किस किस पर हम आधारित या क्या क्या हम यहां पर और अतिरिक्त पार्ट ले सकते हैं और उसी पर हम इसको लाइक जज करेंगे। कहने का मतलब यह है कि सर हम जो है ना एक अलग से सेक्शन यहां पर लेंगे और इसके आधार पर ही हम इसको तुलना करेंगे, यानी कि कंपेयर करेंगे। क्या क्या कंपेयर करेंगे जी, आइए देख लेते हैं। तो एक लाइन हम यहां पे वापस से बना लेते हैं कि किस आधार पे जो है हम इसको तुलना करने वाले हैं, ठीक है। आइए तो कुछ पॉइंट्स जो है यहां से हम ले लेते हैं। इस प्रकार से हम कुछ कॉलम्स यहां पर हम पहले बना लेते हैं, अलग-अलग आपको बेसिस, अलग-अलग आपको आधार यहां से जो है आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए सबसे पहले हम यहां पर देखेंगे किस आधार पे हम इसको तुलना कर रहे हैं या किस आधार पे हम इसका कंपैरिजन यहां पर कर रहे हैं। आधार, बेस, सबसे पहले तो हम बात कर लेंगे यार डेज की, कितने दिनों का यह खेल होता है। टेस्ट मैच जो रहता है वो होता है आपका फाइव डेज का। कितने डेज का होता है? फाइव डेज। ये मैक्सिमम होता है ना, ऐसा नहीं है कि पांच दिन तक मैच खेलना ही है। और ये एक मैच की बात हो रही है, ये जो बात हो रही है वो सिंगल मैच के लिए कर रहे हैं, एक मैच के लिए कर रहे हैं, ऐसा नहीं है जैसे बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं, अच्छा सर पूरा अगर सीरीज चल रहा है तो क्या उसमें पांच दिन खेलेंगे उसके बाद खत्म? नहीं, वो एक मैच की बात हो रही है, एक मैच पांच दिनों तक खेला जा सकता है और ये मैक्सिमम है। पहले भी खत्म होता है, दो दिन ढाई दिन में खत्म होता है, रिकॉर्ड भी बना गया था, आ, सबसे छोटा रिकॉर्ड, सबसे कम दिन में टेस्ट खत्म, मतलब टेस्ट क्रिकेट के इतिहास में, टेस्ट क्रिकेट के इतिहास में सबसे कम समय में, जहां तक मुझे याद है डेढ़ दिन में, डेढ़ दिन में जहां तक मुझे याद आ रहा है, आ, दो दिन तो इतना तो श्योर है मैं, दो दिन के पहले जो मैच खत्म हुआ था पूरे चारों इनिंग, अभी इनिंग्स भी बताएंगे कितने इनिंग्स होती हैं। तो ये, आ, इंडिया अफ्रीका जो, सॉरी इंडिया और साउथ अफ्रीका के बीच जो मैच हुआ था, टेस्ट मैच हुआ था, जब अफ्रीका दौरे पे हम गए थे उस दौरान आपको देखने को मिला था। फाइव डेज, पांच दिन। आ, ये जो रहता है बेटा ये वन डे रहता है, नाम ही है केवल एक दिन, तो वन डे हो जाएगा, नाम ही वन डे। ये भी आपका एक दिन में होता है, एक दिन क्या है तीन चार घंटे में खत्म हो जाता है, ठीक है। मतलब ये लॉन्ग फॉर्मेट है और ये आपका शॉर्ट है, तो इसको सीमित ओवर भी कह सकते हैं अपन, लिमिटेड ओवर मैच। हम इसको क्या कह सकते हैं? लिमिटेड ओवर, लिमिटेड, ये भी आपका लिमिटेड, सीमित, ये आप वहां पे मेंशन कर सकते हैं। इसके बाद हम बात कर लेते हैं डेज के वाला, यहां पे इनिंग्स पारी कितनी होती है, इनिंग्स पारी, तो ये जो होता है बेटा टू प्लस टू। अब देखो ये प्लस लिखने का मतलब क्या होता है, जब आप इंडिविजुअल्स आप देख रहे हैं यहां पर, तो एक जो है वो टीम ए के लिए और टीम बी, या चलिए दो टीम ले लेते हैं, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया, दो टीम हम यहां पर ले लेते हैं। तो इंडिया दो बार खेलेगी इसी मैच में, दो इनिंग्स खेलेगी, यानी कि दो बार बैटिंग करेगी, और ऑस्ट्रेलिया दो बार बैटिंग करेगी। तो टू प्लस टू का मतलब होता है कोई भी जो टीम है वो दो बार खेलेगी और उसकी ऑपोजिट टीम है वो भी दो बार खेलेगी, क्योंकि कोई अगर मैच हो रहा है तो कम से कम दो टीम्स का होना आवश्यक है। आप इस प्रकार से समझिए, जब आप स्पोर्ट, जब आप गेम्स को पढ़ते हैं या खेलते हैं तो पहले उसका आप कैटेगरीज, मतलब एक आ, कह सकते हैं कि अलग-अलग उसको कैटेगरी में डिवाइड करते हैं, अलग-अलग भाग में। एक गेम होता है ग्रुप होता है, यानी कि जिसमें समूह में खेला जाता है, और एक होता है इंडिविजुअल, यानी कि एकल। समूह का मतलब होता है जैसे क्रिकेट हम खेल रहे हैं तो उसमें आप अकेले नहीं खेल सकते, सिंगल आप नहीं खेल सकते, आपको ग्रुप चाहिए। हॉकी खेल रहे हैं ग्रुप चाहिए, फुटबॉल खेल रहे हैं ग्रुप चाहिए, ये सब ग्रुप में खेला जाता गेम है, राइट। कबड्डी खेलना आपको ग्रुप चाहिए, सिंगल नहीं खेल सकते। बैडमिंटन जो है वो सिंगल खेला जाता है, बॉक्सिंग सिंगल करी जाती है, रेसलिंग सिंगल करा जाता है। लेकिन यहां पर एक और चीज है, जैवलिन थ्रो, भाला फेंक सिंगल फेंका जाता है, लेकिन सिंगल में भी और कैटेगरी है। कैसे? जैसे बॉक्सिंग करना है या रेसलिंग करनी है, कुश्ती लड़नी है, तो कुश्ती लड़नी है तो सामने अपोनेंट होना चाहिए, आप उसी के साथ लड़ोगे।
यूं नहीं कि खाली यू ऐसे ऐसे ये कर रहे हो, बॉक्सिंग कर, नहीं, सामने वालों को पछाड़ोगे आप। सिंगल जरूर है, अपनी टीम से आप अकेले हैं, उसकी टीम से वो अकेले हैं, आप एक दूसरे के साथ लड़ रहे हैं, लेकिन एट ए टाइम उसी दौरान सामने वाला का होना आवश्यक है। और ऐसे स्टेजेस में आपके फिर अलग-अलग चरण होते हैं, knockout stages, quarter final, semifinal, final, ऐसे होता है। किंतु कुछ ऐसे गेम हैं जो प्योर इंडिविजुअल होने वाले, जैसे भाला फेंक की बात करता हूं, भैया आओ भाला फेंको, फिर कोई दूसरा आपका ओपोनेंट है वो वहां से आएगा, फिर वो अपना भाला फेंकेगा। ऐसे नहीं कि आपको उसके ऊपर भाला फेंकना है, ऐसा नहीं करना है। मतलब आप पता चल रहा है सर अभी तो आप बोले कि जो आपका वन वाला जो गेम रहता है, सिंगल वाला जो गेम रहता है, उसमें ओपोनेंट को पछाड़ना रहता है, जैसे कुश्ती में आपने ओपोनेंट को पकड़ा पटक दिया, सर वैसी भाला फेंक में नहीं होता कि, कि सामने भाला वाला उसको भाला फेंक की, नहीं भैया <laughs> वैसा नहीं करते। शूटिंग में पता चल रहा है सामने वाले को शूट नहीं, इंडिविजुअल में एकल खेल में भी इस प्रकार की चीजें होती हैं कि प्रतिस्पर्धा के दौरान, यानी कि आपका जो ओपोनेंट रहेगा, जो आपका जो विरोधी खिलाड़ी रहता है, वो अलग इंतजार करेगा। आपने भाला फेंका, आपने शूटिंग करी, आपने गोला फेंका, आपके करने के बाद वो आता है और उसके बाद फिर जो मुख्य रूप से जो सबसे ज्यादा या जो सबसे अच्छा परफॉर्म करता है उसको विजेता घोषित किया जाता है। सेकंड नंबर को सेकंड और थर्ड वाले को थर्ड। कुश्ती में, मुक्केबाजी में जनरली ऐसा होता है कि हम जो है वो सामने वाले के साथ टकराते हैं, सामने वाला हारता है, उसके बाद हम ऊपर जाते हैं, फिर उस सामने वाले ने मतलब कोई और दूसरे ने किसी और को हराया, फिर वहां पे जो जीता है हम उसके साथ भिड़ते हैं, यानी कि दो विनर आपस में भिड़ेंगे, उसके बाद फिर मैं विनर हो गया, फिर और कोई विनर जो तीन लोग को ऑलरेडी हरा के आया, फिर मैं उसके साथ भिड़ूंगा, इस प्रकार से ऐसे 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 चलता है। तो ये उसका होता है। ग्रुप, ये जो समूह वाला जो रहता है यहाँ पर भी सेम चलता है, हमारी टीम ने उनकी टीम को, फिर उनकी टीम ने उनकी टीम को, ऐसे हराते हराते हम यहाँ पे फाइनल पे आते हैं। फिलहाल हम यहाँ पर इस टेस्ट में बात कर रहे थे कि दो इनिंग्स हमारी होती है, दो पारियां होती है। वनडे में one plus one, one plus one का मतलब ये हो रहा है कि एक इनिंग जो है टीम ए के लिए और एक है टीम बी के लिए, या एक इंडिया के लिए और एक ऑस्ट्रेलिया के लिए। मतलब एक बार में आप केवल एक ही इनिंग खेल पाएंगे। एक जो टीम है वो कितनी इनिंग खेल पाएगी? केवल एक इनिंग खेल पाएगी। That's it. चलिए इसके बाद हम करते हैं <clears throat> टी ट्वेंटी में भी सेम रहता है, वन प्लस वन, यानी कि प्रत्येक टीम को एक, याद रखना यहां पे प्रत्येक को दो और यहां पर प्रत्येक को एक, प्रत्येक टीम को दो, इसलिए हमने टू प्लस टू लिख दिया और टोटल मिला के चार होता है। ओवर्स, ओवर कितने होते हैं इसमें? अच्छा ओवर क्या होता है ये समझ लीजिए। देखिए जिनको समझ आ रहा है, जिनका क्रिकेट इंटरेस्ट है वो तो ठीक है, जिनको नहीं होता तो ऊपर से निकल रहा होगा तो कुछ नहीं बता रहे हैं। पर ओवर का मतलब होता है बॉलर आपने देखा होगा, बॉलिंग आपने कभी, अरे बचपन में कभी बच्चे लोग को खेलते देखा होगा, ये यूं ऐसे आपने बॉलिंग करी। जब आप बॉलिंग कर रहे होते हैं उस दौरान <clears throat> जब आप छह लीगल डिलीवरी करते हैं या छह वैध गेंद जब फेंक लेते हैं तो उस छह गेंदों का एक पूरा एक ओवर कहलाता है। छह गेंदों का पूरा बंच जो है वो एक ओवर कहलाता है।
एक ओवर आपने किया, फिर दूसरा ओवर कोई और बॉलर जो है वो लेके आएगा, फिर तीसरा, फिर आप आ सकते हैं, ऐसा जरूरी नहीं है बट आप आ सकते हैं। फिर चौथा कोई और आएगा, फिर पांचवा आप आ सकते हैं, तो ऑल्टरनेट आप ऐसे कर सकते हैं। तो कुल ओवर जो होंगे तो पांच दिनों में, ऐसा रूल नहीं है लेकिन सामान्यतः नब्बे ओवर प्रत्येक दिन, तो पर डे नाइंटी ओवर्स, तो पांच दिन में हो जाएगा आपका, आप निकाल लीजिए साढ़े चार सौ ओवर्स। ऐसा नियम नहीं है कि नब्बे ओवर का होता है, सामान्यतः समय को देखते हुए अगर डे नाइट नहीं है, जनरली डे होता है, बहुत कम डे नाइट आपको देखने को मिलेगा टेस्ट में, ज्यादातर डे होता है, ये दिन में खेला जाता है, सूर्य का प्रकाश, मौसम एंड ऑल, उसको देखते हुए नब्बे के आसपास ओवर कराया जाता है, कभी कम हो जाता है तो अगले दिन उसको एक्सटेंड कर लिया जाता है, ठीक। इसके बाद क्योंकि थर्टी थर्टी का जो है वो बनता है जनरली, इसमें पालियां होती है, अलग अलग पाली होती है, उसको हम लोग यहां पर देखते हैं, ठीक। सो यहां पर जो ओवर्स होंगे बेटा वो फिफ्टी प्लस फिफ्टी, मतलब पचास ओवर एक टीम और पचास ओवर दूसरी टीम। यहां पर कितने का होगा, ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी, बीस बीस ओवर प्रत्येक टीम को मिलेगा। इसके बाद यहां पर हम देखते हैं तो आ, जो इनके आ, क्या बोलना चाहिए, बॉल होते हैं, यानी कि किस कलर के गेंद से खेलते हैं, बॉल, गेंद का कलर, बॉल का रंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। टेस्ट मैच में जो बॉल का जो कलर होता है वो रेड होता है, याद रखना, या पिंक से भी खेला जाता है, रेड या पिंक, लिपस्टिक कलर बोल सकते हो, रेड लिपस्टिक, पिंक लिपस्टिक, है ना, ठीक है। तो रेड या फिर पिंक कलर से खेलते हैं ये। इनका जो कलर होता है वो होता है व्हाइट होता है, ये वे व्हाइट बॉल से खेलते हैं लोग, सफेद बॉल, इसलिए रिवर्स स्विंग वाली जो कंडीशन ज्यादातर यहां पे आपको देखने को मिलती है। इनके ड्रेस जो होते हैं, यूनिफॉर्म जो रहते हैं, याद रखना, यूनिफॉर्म के कलर भी आपको पूछे जा सकते हैं। यूनिफॉर्म, इनका यूनिफॉर्म का जो रंग है वो आपका डिफरेंट होता है, टेस्ट मैच में अलग हो जाएगा। तो आपका यूनिफॉर्म है ना, या ड्रेस जो होगा इनका, यहां पर होता है ये व्हाइट कलर का होगा, ये सफेद कलर का होता है, जबकि ये रंग बिरंगा होता है, रंगीला होता है, ये रंगीन होगा, ये कलरफुल होता है, ये भी रंगीन होता है। जैसे इंडिया का ब्लू कलर है आपको देखने को मिलेगा। मतलब इसमें कुछ एक चीजों को छोड़ के ऑलमोस्ट सभी चीजें यहां पर समान मिलेंगी दोनों, क्योंकि लिमिटेड ओवर्स के मैच है, यहां पर चीजें आपको थोड़ी डिफरेंट देखने को मिलती है, ठीक। तो इनका जो कलर होता है ये कैसा रहता है आपका, ये व्हाइट कलर का होता है और ये आपका रंगीन होता है, ये आपके कलरफुल होते हैं, यूनिफॉर्म जो रहते हैं, ठीक है। इसके बाद हम यहां पर चलते हैं, ये बेसिक चीजें हमने बता दी, बॉल का रंग हमने बता दिया, यहां पर यूनिफॉर्म आपको बता दिया कि कौन कौन से रंग के यहां पर आपको देखने को मिलेंगे, बॉल का कलर अलग हो रहा है और ये ड्रेसेस होते हैं, मतलब इनके जो कपड़े होते हैं उनके कलर को हमने यहां पर बात करी, कपड़ों के कलर को हमने यहां पर बात कर ली।
टेस्ट मैच में एक और चीज आपको यहां पर देखने को मिलता है, सामान्यतः समय जो रहता है, दिन या रात की यहां पर हम बात कर रहे हैं, डे या नाइट की यहां पर हम बात कर रहे हैं, ज्यादातर सामान्यतः ऐसा नहीं है ना हमेशा, ज्यादातर मोस्ट ऑफ द टाइम क्या होता है, डे में होता है, और ये ज्यादातर आपका डे प्लस डे नाइट होता है, डे या डे नाइट, ये भी आपका डे या डे नाइट होता है। ये तो ज्यादातर डे नाइट होता है क्योंकि कम ओवर का रहता है, जल्दी खत्म हो जाता है, इसलिए ज्यादातर उसको डे नाइट अपन खेलते हैं। ये समय की यहां पर हमने बात कर ली, ठीक है। इसके अलावा अगर यहां पर मैं बात करता हूं तो जो टेस्ट टीम जो होते हैं इसके प्रमुख टूर्नामेंट या टेस्ट के प्रमुख टूर्नामेंट्स की हम यहां पर बात कर लेते हैं, कौन कौन से प्रमुख टूर्नामेंट है। तो जैसे हम रणजी ट्रॉफी देख सकते हैं, रणजी ट्रॉफी की हमने बात कर ली। हम ईरानी ट्रॉफी देख सकते हैं, ईरानी ट्रॉफी की हमने यहां पर बात कर ली। हम डब्ल्यूटीसी देख सकते हैं, वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप, दो ही बार हुआ है ये, एक बार न्यूजीलैंड विजेता बना, एक बार ऑस्ट्रेलिया। किस्मत हमारी खराब थी कि दोनों बार हम उप विजेता यहां पर बने, ठीक है। रणजी हो गया, ईरानी ट्रॉफी हो गया, आपका डब्ल्यूटीसी हो गया, दलीप ट्रॉफी हो गया। ये सब वो ट्रॉफीज हैं जो टेस्ट से संबंधित है, मतलब जो कि टेस्ट मैच के दौरान खेली जाने वाली कुछ प्रमुख टूर्नामेंट्स है, कुछ प्रमुख ट्रॉफीज आपको या ये इस प्रकार से गेम्स आपको देखने को मिलेगा। फिर यहां पर हम आते हैं, जब ओडीआई की हम बात करते हैं तो यहां पर क्या देखने को मिलता है, वर्ल्ड कप आपको देखने को मिलेगा, विश्व कप, वर्ल्ड कप आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा एशिया कप भी आपको देखने को मिलेगा, यह भी एक प्रमुख टूर्नामेंट है। हालांकि एशिया कप जो है आप स्टार कर लेना, कभी टी ट्वेंटी होता है और कभी ओडीआई होता है, दोनों फॉर्मेट में किया जाता है इसको, कभी टी ट्वेंटी फॉर्मेट, कभी एशिया कप के फॉर्मेट में। फिर यहां पर आप देख सकते हैं नेक्स्ट आपको देखने को मिलेगा चैंपियंस ट्रॉफी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, चैंपियंस ट्रॉफी अभी 2025 में होगा। पाकिस्तान जो है आ, उसको प्रपोज्ड किया गया है, बट लेट्स सी कहां होता है नहीं होता है एंड ऑल। इसके अलावा बहुत सारे बायलैटरल आपकी सीरीज अभी आपको देखने को मिलेंगे, यानी कि द्विपक्षीय श्रृंखलाएं। फिर हम यहां पर देखते हैं, <clears throat> यहां पर आ जाइए तो सैयद मुश्ताक अली, सैयद मुश्ताक अली, इसके अलावा विजय हजारे, विजय हजारे, इसके अलावा क्या देखने को मिलेगा आपको, देखने को मिलेगा नेक्स्ट जो है ये आईपीएल, आईपीएल। तो इस प्रकार की जो चीजें हैं आप यहां पर देख पाएंगे, ये सारी चीजें आपको देखने को मिलती हैं इस टूर्नामेंट्स के अंतर्गत। मतलब ये सारी चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट होती है जब आपको किसी क्रिकेट के फॉर्मेटिंग के बारे में यानी कि उसके प्रारूप के बारे में यहां पर आपसे पूछा जाए कि क्या-क्या इसके प्रमुख रूल या नियम हैं और, तो ये सारी चीजें यहां पर आपने देखी, ठीक है। अब इसमें समझना अच्छा, इसको चाहे तो डब्ल्यूपीएल भी लिख सकते हैं, विमेन प्रीमियर लीग डब्ल्यूपीएल, इसको भी चाहे तो आप ऐड कर सकते हैं, मतलब ऐड करना चाहिए क्योंकि ये भी आपका प्रमुख इंपॉर्टेंट जो गेम है वो अभी हाल ही में कंडक्ट भी कराया गया और हुआ भी है, ठीक है। चलिए आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि डब्ल्यूपीएल की जो विनर टीम है वो कौन है और उसकी कैप्टन कौन है, ये आप बताइएगा। प्रश्न क्या किया मैंने, डब्ल्यूपीएल विमेन प्रीमियर लीग इसके विनर कौन है, किस टीम ने इसको विजेता बनी है, कौन सी टीम इसकी विजेता बनी है, और आप ये भी बताइए कि आ, क्या बोलते हैं इस टीम को लीड यानी कि इस टीम की जो मुखिया थी, इस टीम की जो कप्तान थी, कैप्टन थी, वो कौन थी, ये दोनों आप कमेंट करके बताइएगा। टेस्ट में और भी दो तीन चीजें हम इंक्लूड कर सकते हैं जो आ, इनसे थोड़ी डिफरेंट होती है। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका पहले, जो सीमित ओवर के मैचों से थोड़ी सी डिफरेंट होती है। ये तो मैंने एक प्रॉपर टेबल के रूप में, टेबल के फॉर्म में आपको बताया। और भी दूसरी चीजें जैसे उदाहरण के तौर पे जब हम बात करते हैं, जैसे व्हाइट बॉल की मैं यहां पर बात कर लेता हूं, तो आप इसके सिग्निफिकेंसेस यानी कि इसके कुछ नियम जो यहां पर है आप उसको भी यहां पर आप बता सकते हैं। व्हाइट बॉल, वाइड का मतलब होता है चौड़ा, व्हाइट नहीं बोल रहे हैं, वाइड की बात हो रही है। और टेस्ट में जनरली जब बहुत ज्यादा वाइड होता है तब उसको दिया जाता है। बहुत ज्यादा का मतलब जैसे ये क्रीज होता है, ये बैट्समैन बैटिंग कर रहा है, राइट हैंडेड बैट्समैन है, और ये आपके वाइड के कुछ निशान होते हैं, यहां से गेंद अगर इस पार से जाती है तो जनरली वाइड देते हैं। बहुत ज्यादा मतलब एकदम बॉल यहां से निकल के ऐसे निकल जाए, विकेट कीपर भी उसको ना पकड़ पाए, हालांकि इतना ज्यादा स्विंग या टर्निंग नहीं होता, बट जनरली ऐसे ऐसे इस प्रकार से आपको देखने को मिलेगा। बहुत ज्यादा अगर बॉल इधर निकल जाए, या लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, है ना, यहां से कोई बॉल को इधर फेंक दे रहा है, बहुत ज्यादा अगर निकलता है तब जनरली वाइड देते हैं, अदरवाइज नहीं दिया जाता। ये कंडीशन होती है जनरली आपके ओडीआईस में और टी ट्वेंटी में बहुत फाइन जो वाइड है वो दिया जाता है, बहुत फाइन जो वाइड है उसको भी हम देते हैं। ये एक और तरीका है। इसके अलावा एक और तरीका होता है, ये पहला रूल हुआ। दूसरा जो रहता है, अगर गेंद जो है टप्पा खाने के बाद आपके सर के ऊपर से जाए, टप्पा खाने का मतलब जैसे आप यहां पर बैटिंग कर रहे हैं और नॉर्मल ये यहां से बाउंस होने के बाद ये सर के ऊपर से ऐसे निकलता है, डायरेक्टली नहीं ना, डायरेक्टली जाएगा तो, तो वैसे ही नो बॉल होता है। टप्पा खाने के बाद सर के ऊपर से ऐसे जाए, कंधे के ऊपर से जाए तो ठीक है चलता है, कंधे के ऊपर से जब रहता है, सर के नीचे होना चाहिए, कंधे के ऊपर होना चाहिए। कंधे के ऊपर से तो फिर हम उसको कहते हैं, टप्पा खाने के बाद कंधे तक है, इतनी हाइट तक है, तो हम उसको जनरली बाउंसर कहते हैं। और आईपीएल में दो बाउंसर्स अलाउ हैं यहाँ पर, नॉर्मल मैचेस में एक बाउंसर आपका अलाउ दिया जाता है। लेकिन जब ये सर के ऊपर से निकले टप्पा खाने के बाद, ऐसे कंडीशन में, ऐसे केसेस में, तो भी हम इसको क्या कहते हैं, तो भी हम इसको व्हाइट बॉल कहते हैं। ये आपने ऐसे लिखना था, ठीक है। फिर क्या बताना था कि भाई ये एक प्रकार की इलीगल डिलीवरी होती है, यानी कि यह कैसे डिलीवरी है, ये अवैध इलीगल डिलीवरी होती है। मतलब जो आप छह बॉल की यहां पर बात करते हैं, one two three four five six, मान लेते हैं पहला बॉल आपका सही गया, दूसरा बॉल में चार रन आ गया, तीसरा बॉल में दो रन, ठीक है ना, चौथे बॉल में एक रन, पांचों बॉल जो डालना था ये क्या चला गया, ये वाइड चला गया। तो यहां पर अब क्या लिखा जाएगा, ये ये अब वाइड लिखा जाएगा। और इसके बदले आपको एक और बॉल करनी पड़ेगी और अतिरिक्त रन भी यहां पर मिलता है, अवैध डिलीवरी भी रहती है और इसमें अतिरिक्त रन दिए जाते हैं, पेनाल्टी स्वरूप अतिरिक्त रन दिए जाते हैं, extra run is given as a penalty. किसको दिया जाएगा, बैटिंग टीम को दिया जाता है। ये पूरा लिखना है बेटा, तभी आपको आठ नंबर मिलते हैं। ये देखिए इतनी सारी चीजें मैंने बता दी, सब पॉइंट्स यहां पे इंक्लूड करना है। अतिरिक्त रन किसको दिया जाता है, बैटिंग टीम को दिया जाता है। और यह अतिरिक्त रन जो है, एक्स्ट्रा जो रन होता है, वो किसी बैट्समैन के खाते में नहीं जुड़ता, याद रखना है ना। मतलब ये बैटिंग टीम को जरूर दिया जाता है, लेकिन ये किसी बैट्समैन के खाते में नहीं जुड़ेगा, ये एक्स्ट्रा के खाते में जाता है, उस टीम में जुड़ता है, ये एक्स्ट्रा के खाते में यहां पर आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा आप यह भी कर सकते हैं, अच्छा ये डब्ल्यू नहीं लिखते इसको, सॉरी ना, डब्ल्यू मतलब विकेट हो जाएगा, डब्ल्यू डी लिखना है इसको, नहीं तो छोटे छोटे चीजों में फिर आप बोलेंगे अरे सर डब्ल्यू डी लिखते हैं, डब्ल्यू का मतलब विकेट हो जाता है, याद रखना। अच्छा विकेट भी तीन प्रकार से होता है, यानी कि विकेट तीन चीजों को कहा जाता है। एक विकेट होता है जब विकेट का गिरना, विकेट गिरना मतलब कोई व्यक्ति आउट हो जाए, बैट्समैन या बैट्सवीमेन बोलिए आप, विमेन इसलिए बोलना जरूरी है क्योंकि भाई आ, लड़कियां भी खेलती हैं क्रिकेट, है ना, तो विमेन बोलना हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो जब वो आउट हो जाए तो ऐसे कंडीशंस में हम इसको बोल देते हैं विकेट गिरना। ये पहला हो गया विकेट। दूसरा जो विकेट होता है, जो स्टंप्स होते हैं, ये स्टंप्स गिल्लियां बोलते हैं ना कि बॉल जाके विकेट में लगा करके, तो ये विकेट होते हैं, ये गिल्लियां होती है, बॉल यहां पे ऐसा लग जाता है, तो इसको भी हम क्या बोल देते हैं, हम विकेट कह देते हैं। और तीसरा जो पिच होता है, ये यहां पर आपके स्टंप्स होते हैं, इधर भी आपके स्टंप्स होते हैं, और यहां पर जो है बॉलिंग करी जाती है, ये बैट्समैन खड़ा होता है, यहां पर नॉन स्ट्राइकर होता है। तो ये जो सेक्शन आपको नजर आ रहा है, इसको भी हम विकेट कहते हैं। कहते हैं ना कि स्लो विकेट है, फास्ट विकेट है, फास्ट विकेट है, अतिरिक्त उछाल, तेज उछाल, बाउंसी पिच एंड ऑल। तो जो पिच होता है जनरली उसको भी हम विकेट कहते हैं। ये आपके जो तीन स्टंप्स नजर आ रहे हैं विथ आपके जो <coughs> बेल्स गिल्लियां होती हैं वो भी विकेट कहलाता है। और जब कोई आउट होता है, चला जाता है, तो भी हम उसको विकेट कहते हैं। तो विकेट के भी तीन अलग-अलग रूप हैं, अलग-अलग परिभाषाएं हैं, वो भी आपके क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो ऐसे पढ़ने के लिए तो और भी बहुत सारी चीजें हैं, और भी बहुत सारे टर्म्स हैं। आ, मैं कोशिश करूंगा कि जब नेक्स्ट वीडियो रहे तो उसमें मैं खैर दोनों चीज बता दूं, एक स्पोर्ट्स और एक वो, बट फिर भी आपको जिस टॉपिक पे सबसे ज्यादा रिक्वायरमेंट है, वीडियो जो चाहिए, वो आप कमेंट जरूर करें, कमेंट करवाएं। इनफैक्ट ज्यादा से ज्यादा कमेंट होंगे तो मैं उस पर आधारित एक वीडियो आपके लिए जरूर लेकर आऊंगा। तो बने रहे हमारे साथ कंपटीशन Community के साथ। थैंक यू सो मच। जय हिंद।